Today's GK में आपका स्वागत है। सबसे पहले कल के अभ्यास प्रश्न को देखते हैं। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को Fed Cup Heart award के लिए नॉमिनेट किया गया? स्मृति मंधाना, दुत्ती चंद, sania mirza या फिर पीवी संधू? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, sania mirza. भारतीय टेनिस स्टार sania mirza को Fed Cup Heart award के लिए नॉमिनेट किया गया है हाल ही में। सानिया यह उपलब्धि हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी हैं। उन्हें Fed Cup Heart award के लिए एशिया ओसिनिया क्षेत्र से नामित किया गया है। एशिया ओसिनिया क्षेत्र से इंडोनेशिया की प्रिस्का मेडलिन ऐसी दूसरी खिलाड़ी हैं जो इस अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुई हैं। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, sania mirza. चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। टूना निम्नलिखित में से किस जीव का एक प्रकार है? हाथी, मछली, सांप या फिर शुतुरमुर्ग? सही जवाब है ऑप्शन बी, मछली। दो मई को World Tuna Day मनाया जाता है। दिसंबर 2016 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपने एक संकल्प के जरिए आधिकारिक तौर पर विश्व टूना दिवस मनाने का निर्णय लिया था। दुनिया भर में असाधारण अथवा विशेष मानी जाने वाली मछलियों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं। इन्हीं में से एक है टूना मछली, जो आर्थिक रूप से बेहद अहम है। विकसित और विकासशील देशों के लिए ये मछलियां भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत होती हैं। अटलांटिक, हिंद और प्रशांत महासागरों और भूमध्य सागर में इनकी लगभग 40 प्रजातियां हैं। ये मछलियां वार्म ब्लडेड होती हैं। इनकी एक रोचक विशेषता यह है कि ये मछलियां शार्क से अपना बचाव करने के लिए डॉल्फिन के झुंड के साथ चलती हैं। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला सवाल, हाल ही में निम्नलिखित में से किसने आर्थिक मामलों के सचिव का पदभार संभाला है? tarun bajaj, ajay tirkey, atanu chakroborty या फिर ravindra panwar? सही जवाब है ऑप्शन ए tarun bajaj. 1988 बैच के आईएएस अधिकारी हैं tarun bajaj, जिन्होंने बीते दिनों आर्थिक मामलों के सचिव का पदभार संभाला। वे इस पद पर atanu chakroborty की जगह लेंगे। वहीं दूसरी तरफ उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी ajay tirkey ने केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय के सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया। ajay tirkey ने इस पद पर ravindra panwar की जगह ली है। दूसरी तरफ arvind kumar sharma ने सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के सचिव का पदभार संभाला है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए tarun bajaj. अगला सवाल, हाल ही में कश्मीरी केसर को जीआई टैग दिया गया। कश्मीर में कुल कितने तरह के केसर पाए जाते हैं?
एक, दो, तीन या फिर चार। सही जवाब है ऑप्शन सी तीन। जम्मू कश्मीर के करेवा हाईलैंड्स में खेती किए जाने वाले कश्मीरी केसर को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। यह केसर कश्मीर के पुलवामा, बडगाम, किश्तवाड़ और श्रीनगर जैसे हिस्सों में भी उगाया जाता है। कश्मीर केसर एक बेहद कीमती और महँगा उत्पाद है। आपको बता दें कि ईरान केसर का सबसे बड़ा उत्पादक है और इस मामले में भारत काफ़ी करीबी प्रतियोगी है। एक मसाले के रूप में कश्मीरी केसर दुनिया भर में प्रसिद्ध है और कश्मीर में कुल तीन तरह के केसर मिलते हैं, लच्छा केसर, मोंगरा केसर और गुच्ची केसर। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला सवाल, हाल ही में किन दो राज्यों के बीच भारत की पहली श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई गई? राजस्थान से उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र से बिहार, आंध्र प्रदेश से बिहार या फिर तेलंगाना से झारखंड? सही जवाब है तेलंगाना से झारखंड। पहली shramik special train तेलंगाना से झारखंड के बीच चलाई गई। यह ट्रेन तेलंगाना के लिंगमपल्ली से झारखंड के रांची के निकट हटिया तक 1200 प्रवासी मजदूरों के को लेकर आई। विभिन्न राज्यों में फंसे लोगों, प्रवासी मजदूरों को उनके गृह राज्य पहुँचाने के लिए केंद्र सरकार की तरफ़ से यह कदम उठाया जा रहा है। कोविड 19 महामारी के फैलते प्रकोप को देखते हुए देश भर में लॉकडाउन बहाल किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, तेलंगाना से झारखंड। अगला सवाल, हाल ही में जारी icc test ranking में किस देश को पहला स्थान मिला है? ऑस्ट्रेलिया, भारत, इंग्लैंड या फिर दक्षिण अफ्रीका? सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया, यानी ऑप्शन ए। पुरुषों की icc test ranking हाल ही में जारी हुई है, इसमें ऑस्ट्रेलिया पहले पायदान पर है। टेस्ट के साथ साथ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में भी ऑस्ट्रेलिया को पहला पायदान मिला है, जबकि पुरुषों की odi ranking में इंग्लैंड पहले पायदान पर है। काफ़ी लंबे समय से icc test ranking में टॉप पर रहने वाला भारत इस समय तीसरे स्थान पर खिसक गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त कब शुरू हुआ था? 1773, सत्रह सौ तिरानवे, 1861 या फिर 1875? सही जवाब है सत्रह सौ तिरानवे। औपनिवेशिक शासन सबसे पहले बंगाल में स्थापित किया गया था भारत के अंतर्गत। यह वही प्रांत था जहाँ सबसे पहले ग्रामीण समाज को फिर से व्यवस्थित करने और भूमि संबंधी अधिकारों की एक नई व्यवस्था के साथ साथ एक नई राजस्व प्रणाली स्थापित करने का प्रयास किया गया। इसी दिशा में सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त को लागू किया गया। इसे Permanent Settlement या फिर sthayi bandobast भी कहा जाता है। तो sthayi bandobast ही इस्तिमरारी बंदोबस्त है। जब बंगाल में इस व्यवस्था को लागू किया गया तब बंगाल का गवर्नर कार्नवालिस था। तो इस तरह सही जवाब है ऑप्शन बी सत्रह सौ तिरानवे।
अगला सवाल, fransis bucanan ने भारत में किस गवर्नर जनरल के शल्य चिकित्सक के रूप में काम किया था? Warren Hastings, Sir John Shore, Lord Wellesley या फिर लॉर्ड मिंटो? जवाब है इसका लॉर्ड वेलेजली। fransis bucanan दरअसल एक चिकित्सक था, डॉक्टर था। बुकानन ने सत्रह सौ चौरानवे से 1815 तक बंगाल चिकित्सा सेवा में अपनी सेवाएँ दी थी। कुछ सालों तक उसने भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली के शल्य चिकित्सक के रूप में काम किया। 19वीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में उसने राजमहल की पहाड़ियों का भी दौरा किया था। कलकत्ता में अपने प्रवास के दौरान उसने एक चिड़ियाघर की स्थापना की थी, जिसे अलीपुर चिड़ियाघर के रूप में जाना जाता है। कुछ समय के लिए उसने बोटेनिकल गार्डन्स के प्रभारी के रूप में भी काम किया था। बंगाल सरकार के अनुरोध पर बुकानन ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों का सर्वेक्षण किया। fransis bucanan को बुकानन हैमिल्टन के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरह सही जवाब है option C, Lord Wellesley. Aquatint क्या है? पौराणिक नृत्य का एक प्रकार एक प्रकार का ब्रिटिश वाद्य यंत्र, ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के दौरान खेती का एक प्रकार या फिर चित्रकला का एक प्रकार। सही जवाब है ऑप्शन डी, चित्रकला का एक प्रकार। Aquatint दरअसल चित्रकला का एक प्रकार है। विलियम होजेज एक ब्रिटिश कलाकार था जो कैप्टन कुक के साथ भारत आया था। सत्रह सौ इक्यासी में वह भागलपुर के कलेक्टर ऑगस्टस क्लीवलैंड का मित्र बना। क्लीवलैंड के निमंत्रण पर होजेज ने सत्रह सौ बेरासी में जंगलों का भ्रमण किया था, जहाँ उसने कई Aquatint तैयार किए। Aquatint यानी ताम्रपट्टोत्कीर्ण, यानी एक ऐसी तस्वीर जो ताम्रपट्टी कॉपर शीट में एसिड की सहायता से चित्र के रूप में कटिंग करके छापी जाती है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, चित्रकला का एक प्रकार। अगला सवाल, daamin-e-koh का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? संथालों की भूमि, एक प्रकार का राजस्व कर, मनसबदारी व्यवस्था, अजमेर स्थित खानकाह का एक हिस्सा। daamin-e-koh का संबंध दरअसल संथालों की भूमि से है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। संथाल लोग 1780 के दशक के आसपास बंगाल में आने लगे थे। जमींदार लोग खेती के लिए नई भूमि तैयार करने और खेती का विस्तार करने के लिए उन्हें भाड़े पर रखते थे। साथ ही ब्रिटिश अधिकारियों ने उन्हें जंगल महालों में बसने का निमंत्रण दिया था। संथालों को जमीन देकर राजमहल की तलहटी में बसने के लिए तैयार कर लिया गया था। 1832 तक जमीन के काफी बड़े इलाके को ही daamin-e-koh के रूप में सीमांकित किया गया था। साथ ही daamin-e-koh को संथालों की भूमि घोषित कर दी गई थी। तो daamin-e-koh का मतलब है संथालों की भूमि से इसका संबंध है।
अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1765 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी प्राप्त की। 1873 में Regulating Act लाया गया। 1855-56 में संथालों की बगावत शुरू हुई। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, या फिर एक, दो और तीन। चलिए एक एक कर देखते हैं। 1765 से लेकर 1875 तक कुछ अहम घटनाओं के कालक्रम को पहले देख लेते हैं। 1765 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी प्राप्त की थी। 1773 में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को विनियमित करने के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा Regulating Act पारित किया गया था। सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया गया। 1800 के दौरान संथाल लोग राजमहल की पहाड़ियों में आने लगे, इसी दशक के आसपास, और वहीं बसने लगे। 1855-56 में संथालों की बगावत शुरू होती है और 1875 में दक्कन के गांवों में रैयतों ने बगावत की। ठीक है, अब ऑप्शन जो पहला है 1765 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी प्राप्त की, ये बिल्कुल ठीक है। 1873 में Regulating Act लाया गया था, ये गलत है क्योंकि 1773 में लाया गया था। और 1855-56 में संथालों की बगावत शुरू हुई थी, ये बिल्कुल ठीक है। तो इस तरह ऑप्शन बी केवल एक और तीन सही हैं। चलिए आज के अभ्यास प्रश्न को देखते हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है? दो मई, तीन मई, चार मई या फिर पाँच मई? इस अभ्यास प्रश्न का जवाब आप लोग लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। इसके जवाब को अगले एपिसोड में हम आपसे शेयर करेंगे, साथ ही नए सवाल और उनके जवाब भी बताएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए।